सभी भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सब को मेरा प्रणाम आज बहुत खुशी का दिन है कि इस आश्रम फ्लाइओवर एक्स्टेंशन का उद्घाटन किया जा रहा है और ये जनता के लिए खोला जा रहा है आश्रम फ्लाइओवर से डी एंडी तक का ये एक्स्टेंशन जो अब पहले घंटों घंटों तक इतने लंबे-लंबे ट्राफिक जैम होते थे खास कर सुबह और शाम को आफिस आर्ज में अब लोगों को इससे निजात मिलेगी और जैसा भी इंजिनियर साब ने बताया कि तीन रेड लाइट से फ्री हो जाएंगे और एक तरह से अब नौइडा से और इंडिया मेडिकल तक बिना रेड लाइट के आप फराटे से वह नहां पहुंच सकते हैं तो दिल्ली के लोगों को मैं बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूं लोगों को थोड़ी तकलीफ तो हुई इस दोरान क्यूंकि काफी आज जब ये कंस्ट्रक्शन चल रहा था तो ट्राफिक की काफी प्रॉब्लम हो रही थी लेकिन जब भी को को मैं बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूं जिनकी वजह से ये जल्दी से जल्दी जैसा भी इनोंने बताया कि किसे को यकीन नहीं हो रहा था कि 45-60 दिन में हम कंप्लीट कर लेंगे लेकिन कंप्लीट करके दिखाया अभी दो चा चोटी-चोटी चीजे बाकी है जैसा बताया गया कि हाई-टेंशन वायर एक है तो कुछ दिन तक अभी इस पर लाइट वहिकल चलेंगे जब वो हाई-टेंशन वायर हटा दी जाए वो उसका वह जाएगा तो दूसरे वहिकल को भी अनुमती दे दी जाएगी ये 1425 मीटर लंबा फ्लाइवर है दिल्ली के अंद अभी तक 101 फ्लाइवर और अंडर पास हैं उसमें से लगबग 27 फ्लाइवर और अंडर पास पिछले साथ साल में हमारी सरकार के दुरान बने हैं तो हमारे से पहले 65 साल में 74 बने थे और हमारे टाइम में 27 बने हैं अभी आने वाले दिनों में 15 बड़े बड़े फ्लाइवर या flyover के extension या doubling of flyover इस तरह से 15 और बड़े बड़े projects pipeline में है जैसे पंजाबी बाग में six lane flyover बनाया जा रहा है जो की उमीद है 31 December इसी साल complete कर लिया जाएगा सराइक आलिक हाँ पर आप देखोगे तक complete हो जाएगा मंगल पांडे मार्ग flyover गगन सिनेमा पे एक flyover बनाया जा रहा है doubling of flyover at Savitre cinema Nehru place, rotary at Shalimar Bagh, Najavgad Firni, Ma Anandmai flyover, Tripolia gate से Rani Jhansi flyover, East-West corridor, North-South corridor, elevated road from Wazirabad signature bridge to D&D flyway, extension of Nehru place flyover to Modi Mill flyover, LC-12 railway over bridge at Kheda Khurd So, यह लगबग 15 ऐसे और flyover के projects हैं जो दिली के अलग-अलग हिस्सों में चल रहे हैं और लोगों को वहाँ पे traffic jam से मुक्ति दिलाएंगे, इसके लावा दिली की सडकों को खुबसूरत करने का, मैंने जैसे अभी कुछ दिन पहले अनौंस किया था कि दिली की सडकें जो है उनको beautify करने का उनकी रोज सफाई हो, उनकी रोज धुलाई हो, mechanical sucking machine से वहाँ पे मिट्टी हटाई जाए, यह सारी चीजें pipeline में हैं और यह जल्दी इनकी शुरुवात होगी कि पूरी दिली की कम से कम पहले phase में हम दिली की जो PWD की roads हैं, 60 foot से चौड़ी सडके जितनी हैं, लगबग 1480 किलोमेटर, उनको हम पहले phase में उनकी सफाई का काम करेंगे, और beautification का आप देखेंगे, आजकल पूरी दिली में जब आप घूमते हैं, कई जगे अब ऐसी हो गई है, जहाँ पे दिली की सडके बहुत सुन्दर दिखने लग गई हैं, कई जगे फूल पतियां दिख रही हैं, कई जगे अच्छे अच्छी लाइट्स दिख रही हैं, रात को अगर आप एक राउंड लें, तो कई जगे काम शुरू हो गया है, अब इसको पूरी दिली के अंदर अपने को दिली की सडकों को सुन्दर बनाना है, जैसे जैसे समय बीतेगा, आप देखें हैं, इसी से पूछ लो आज, बागे तो मैं आप से लोगों से मिलता ही रहता हूं, तरो राबडी देवी के घर पे चापा चल रहा है, ती बी आई का बताय जा रहा है, वो गलत है, इस तरह से सभी विपक्ष के लोगों के उपर चापे मारना, उनको प्रताड़ित करना साह ही नहीं है, सर कली आप लोगों ने चिट्थी लिखी थी कंसरा आठ से नो विपक्ष के नेताओं उसके बाद चापा क्या, उससे जोड कर देख रहे हैं, उससे जोड के भी हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से, मैंने कल इसके बोला भी था, कि जिस तरह से ये ट्रेंड बनता जा रहा है कि विपक्ष के जितनी भी राज्य हैं, उन राज्यों में काम नहीं करने दिया जाएगा, तो या तो उन राज्यों के अंदर ED, CBI छोड के उन विपक्षी दलों के राज्यों के अंदर उनको तंक किया जाता है, या गवर्नर के जरीए उन लोगों को तंक किया जिसको भी वोट मिला उसकी सरकार बनी उसकी सरकार को काम करने दिया जाना चाहिए थैंक यू